हेलो बच्चों, ऑनलाइन शिक्षण में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग कक्षा सातवीं का सामान्य विज्ञान विषय पढ़ने जा रहे हैं। सामान्य विज्ञान विषय में हमारा पंद्रहवां पाठ है, हमारे उपयोगी पदार्थ। इस पाठ को हम लोग पढ़ चुके हैं। इसमें हम आगे स्वाध्याय देखेंगे, प्रश्नों के उत्तर कैसे लिखना है। पहला प्रश्न है, रिक्त स्थानों में योग्य शब्द लिखो। कुछ शब्द दिए गए हैं विकल्प के रूप में, सफ़ेद सीमेंट, साबुन, अपमार्जक, अस्थियों की क्षति, दंत क्षय, कठोर, मृदु, पोर्टलैंड, तेलाम्ल, स्निग्धाम्ल। इस तरह से इन शब्दों को लेकर के हमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। पहला अ में है, पदार्थ के पृष्ठ भाग से मैल हटाने के लिए पानी की सहायता करने वाले पदार्थ को खाली जगह हैं कहते हैं। तो यहाँ पर जो है हम सामान्य रूप से यहाँ पर साबुन या अपमार्जक दोनों में से कोई लिख सकते हैं। तो यहाँ पे साबुन भी आया हुआ है, अपमार्जक भी आया है, या दोनों लिखेंगे तो भी चलता है। तो इस तरह से हम यहाँ पे साबुन और अपमार्जक लिख दिए हैं, आप भी लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, खाली जगह है, पहले पहले खाली जगह है रोकने के लिए टूथपेस्ट में फ्लोराइड का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर खाली जगह में आपको दंत क्षय लिखना है। दंत क्षय रोकने के लिए टूथपेस्ट में फ्लोराइड का इस्तेमाल किया जाता है। अगला प्रश्न है साबुन, फिर खाली जगह है साबुन और सोडियम का लवण होता है। तो साबुन जो होता है उस तेलाम्ल यहाँ पे भरा जाएगा, साबुन तेलाम्ल और सोडियम का लवण होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, संश्लेषित अपमार्जकों का, संश्लेषित अपमार्जकों का खाली जगह पानी में भी उपयोग किया जाता है। संश्लेषित अपमार्जकों का डैश डैश पानी में भी उपयोग किया जाता है। जो है कठोर, कठोर पानी में भी, यहाँ पे कठोर शब्द भरा जाएगा। संश्लेषित अपमार्जकों का कठोर पानी में भी उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निर्माण कार्य के लिए डैश सीमेंट का उपयोग किया जाता है। किस सीमेंट का? पोर्टलैंड सीमेंट का उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर लिखो। नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर लिखो। पहला है, अपमार्जकों का इस्तेमाल करने से मैले कपड़े कैसे स्वच्छ होते हैं?
अपमार्जकों का इस्तेमाल करने से मैले कपड़े कैसे स्वच्छ होते हैं? उत्तर है, अपमार्जक के अणु अधिक लंबाई के होते हैं, उनके दोनों सिरों के गुणधर्म अलग अलग होते हैं। अपमार्जक का अणु उसके एक सिरे से पानी के अणु को तो दूसरे सिरे से तेल के अणु को पकड़े, यानी पकड़ के रखता है, पकड़ कर रखता है, ऐसा लिख सकते हैं। इस कारण तेल के अणु पानी में मिश्रित हो जाते हैं। मैले कपड़े मैले कपड़े और शरीर धोते समय उन पर साबुन की ऐसी ही क्रिया होती है। तो क्या पानी कठोर है? इसकी तुम इसकी तुम साबुन के चूर्ण की सहायता से कैसे करोगे? क्या पानी कठोर है? इसकी तुम साबुन के चूर्ण की सहायता से कैसे ज्ञात करोगे? ये जो है मालूम कैसे करोगे? पानी कठोर है, ये कैसे ज्ञात करेंगे साबुन की चूर्ण की सहायता से? तो इसका उत्तर हो जाएगा, कुएँ या नलकूप के कठोर पानी में साबुन का झाग नहीं बनता है। कुएँ या नलकूप नलकूप का कठोर पानी होता है, उसमें जो है साबुन के चूर्ण डालने पर उसमें झाग नहीं बनेगी, यानी झाग नहीं बनता है। टूथपेस्ट के महत्वपूर्ण घटक से जो है कौन है, उनके नाम लिखना है। अगला प्रश्न है, टूथपेस्ट के महत्वपूर्ण घटक कौन से हैं, उनके नाम लिखो। उत्तर हो जाएगा calcium carbonate, calcium hydrogen phosphate एवं फ्लोराइड टूथपेस्ट के प्रमुख घटक हैं। इस तरह से इसका उत्तर लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, सीमेंट के प्रमुख घटक सिलिका यानी रेत, एलुमिना यानी सीमेंट के प्रमुख घटक कौन से हैं, ये प्रश्न है। इसका उत्तर हो जाएगा सीमेंट के प्रमुख घटक सिलिका यानी रेत, एलुमिना एलुम जिसको एल्यूमिनियम ऑक्साइड कहते हैं, चूना आयरन ऑक्साइड है और मैग्नीशिया जो कि मैग्नीशियम ऑक्साइड है, ये जो है घटक होते हैं। कंक्रीट में सीमेंट का उपयोग नहीं किया गया तो क्या होगा? कंक्रीट बनाते समय अगर सीमेंट नहीं उसमें उपयोग करेंगे तो क्या होगा? कंक्रीट में सीमेंट का उपयोग नहीं किया जाए तो कंक्रीट मजबूत नहीं बनेगा, यानी भरभरा के वो गिर जाएगा। सीमेंट से ही तो कंक्रीट में मजबूती आती है, तो कंक्रीट में सीमेंट का उपयोग नहीं किया जाएगा तो कंक्रीट मजबूत नहीं बनेगा या बनेगा ही नहीं, ये भी समझ सकते हैं। तुम्हारे द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले अपमार्जक की सूची बनाओ। कौन-कौन से अपमार्जक आजकल घरों में उपयोग किए जाते हैं उनको लिखना है। तो आजकल हमारे घरों में साबुन, शिकाकाई, रीठा, शैम्पू आदि जो है उपयोग किए जाते हैं।
अगला प्रश्न है, कीमती कपड़ों के लिए उपयोग में लाए जाने वाले अपमार्जक कैसे होने चाहिए? कीमती कपड़े हैं उनको धोने के लिए कौन से वर्क जो है इसमें अपमार्जक होने चाहिए? तो कीमती कपड़ों के लिए रीठा एवं सिकाकाई जैसे अपमार्जक का उपयोग करना चाहिए। अगला प्रश्न है, पृष्ठ सक्रियता का क्या अर्थ है? विभिन्न अपमार्जक के पृष्ठ सक्रियता के लिए उत्तरदायी तीन रसायनों के नाम लिखो, ये प्रश्न है। इसका उत्तर है, पानी और तेल दोनों को पकड़े रखने के गुणधर्म के कारण साबुन मिश्रित पानी अनेक प्रकार के पृष्ठभागों पर सरलता से फैलता है। तो पृष्ठभाग पर फैलने के इस गुणधर्म को ही पृष्ठ सक्रियता कहते हैं। अगला प्रश्न है, हमारे बीच क्या समानताएं और अंतर हैं? हमारे बीच जो है कौन से समानताएं हैं, कौन सा अंतर है? पहला अ है प्राकृतिक अपमार्जक और मानव निर्मित अपमार्जक, इसमें बताना है। तो प्राकृतिक अपमार्जक रीठा और सीकाकाई जैसे पदार्थ में पाए जाते हैं और उनमें संपोनिन नामक रासायनिक पदार्थ होता है जो प्राकृतिक अपमार्जक हैं। रीठा और सीकाकाई जैसे पदार्थ ये प्राकृतिक अपमार्जक के रूप में प्रयोग में लाए जाते हैं, उनमें सैपोनिन नामक रासायनिक पदार्थ होता है। मानव निर्मित अपमार्जक कौन है? साबुन आदि समय से उपयोग में लाए जाने वाला अपमार्जक है। आजकल साबुन के विभिन्न प्रकार देखने को मिलते हैं, ये मानव निर्मित अपमार्जक है। साबुन और संश्लेषित अपमार्जक में क्या अंतर है? साबुन साबुन दो प्रकार के होते हैं। कठोर साबुन का उपयोग कपड़े धोने के लिए किया जाता है, मृदु साबुन का उपयोग स्नान यानी नहाने के लिए किया जाता है। कठोर पानी में साबुन में झाग नहीं बनती है। संश्लेषित अपमार्जक क्या है? साबुन का स्थान अब मानव निर्मित अपमार्जकों ने ले लिया है। इनका उपयोग अनेक प्रकार के प्रसाधनों में किया जाता है। इनका उपयोग कठोर पानी में भी किया जा सकता है। अगला है नहाने का साबुन और कपड़े धोने का साबुन। नहाने का साबुन और कपड़े धोने का साबुन। नहाने का साबुन यह जो होता है वो मृदु साबुन होता है, इसका उपयोग नहाने के लिए किया जाता है। यह तेलाम्ल का पोटेशियम लवण होता है। अगला प्रश्न है कपड़े धोने का साबुन। कपड़े धोने का साबुन क्या है? कठोर साबुन का उपयोग कपड़े धोने के लिए किया जाता है। यह तेलाम्ल का सोडियम लवण होता है। आधुनिक सीमेंट और प्राचीन सीमेंट में क्या अंतर है? तो आधुनिक सीमेंट क्या है? जो है आजकल ये सीमेंट जो है, आधुनिक सीमेंट जो होती है वो यह सीमेंट सूखा सूक्ष्म कणों वाला हरे राख जैसा रंग का चूर्ण होता है। इसे सिलिका, रेत, एल्यूमिना यानी एल्युमिनियम ऑक्साइड, चूना यानी आयरन ऑक्साइड और मैग्नीशिया यानी मैग्नीशियम ऑक्साइड से तैयार किया जाता है। प्राचीन सीमेंट, प्राचीन काल में रोमन लोग भीगे हुए चूने में ज्वालामुखी की राख डाल करके जली सीमेंट बनाते थे।
जो है प्राचीन सीमेंट जो है, प्राचीन काल में रोमन लोग भीगे हुए चूने में ज्वालामुखी की राख डाल करके जली सीमेंट बनाते थे। यह सीमेंट अत्यधिक टिकाऊ होता था। कारण लिखो, कारण स्पष्ट करो, कठोर जल में साबुन का उपयोग नहीं किया जा सकता। कुएँ या नलकूप के कठोर पानी में साबुन का झाग उत्पन्न न होने के कारण तलछट तैयार होती है, जिसके कारण अपमार्जन करने का साबुन का गुणधर्म नष्ट हो जाता है। कुएँ या नलकूप के कठोर पानी में साबुन का झाग उत्पन्न न होने के कारण तलछट तैयार होती है, जिसके कारण अपमार्जन करने का साबुन का गुणधर्म नष्ट हो जाता है। तेल पानी में मिश्रित नहीं होता। अगला है, तेल पानी में मिश्रित नहीं होता, परंतु पर्याप्त अपमार्जक का गुण जो है तेल पानी में मिश्रित नहीं होता, परंतु पर्याप्त अपमार्जक का उपयोग करने से तेल और पानी एक रूप हो जाते हैं। इसका कारण है अपमार्जक के अणु अधिक लंबाई वाले होते हैं और उनके दोनों सिरों के गुणधर्म भिन्न होते हैं। अपमार्जक का अणु उसके एक सिरे से पानी के अणु तो दूसरे सिरे से तेल के अणु को पकड़ कर रखता है। इस कारण तेल के अणु पानी में मिश्रित हो जाते हैं, तेल और पानी एक रूप दिखाई देते हैं। अगला है संश्लेषित अपमार्जक साबुन की अपेक्षा बेहतर है, इसका कारण लिखना है। तो आजकल विविध रासायनिक प्रक्रियाएं करके संश्लेषित अपमार्जक बनाए जाते हैं, इनका उपयोग विविध प्रसाधनों में किया जाता है। संश्लेषित अपमार्जकों का कठोर पानी में भी उपयोग किया जा सकता है, तो साबुन का उपयोग कठोर पानी में नहीं किया जा सकता। कपड़े धोते समय, अगला प्रश्न है, कपड़े धोते समय कभी-कभी कपड़ों पर रंगीन दाग निर्मित होते हैं। तो उत्तर इसका हो जाएगा, कपड़ों के खड़े आड़े धागों में तैली परत यानी मैल पक्की तरह चिपक जाती है, उसे निकालने के लिए साबुन का उपयोग किया जाता है। अपमार्जक का तैल, अपमार्जक का तेल यानी मैल के अणुओं के साथ रासायनिक अपक्रिया होने के कारण कभी-कभी कपड़ों पर रंगीन दाग निर्मित होते हैं। दांत स्वच्छ करने के लिए तंबाकू से बने मंजन का उपयोग नहीं करना चाहिए। दांत स्वच्छ करने के लिए तो तंबाकू से मंजन बनते हैं, उपयोग नहीं करना चाहिए। क्यों? इसका उत्तर है, तंबाकू से बने मंजन से दांत साफ नहीं होते, इससे दांतों का नुकसान हो सकता है। तंबाकू मिश्रित होने के कारण यह हमारे स्वास्थ्य के लिए भी हानिकारक होता है, इसलिए तंबाकू से बने मंजन का उपयोग दांत साफ करने के लिए नहीं करना चाहिए। तो इस तरह से उत्तर लिख सकते हैं। तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। इसकी सहायता से आप अपना स्वाध्याय लिख सकते हैं और याद कर सकते हैं। धन्यवाद।